ग्रीटिंग्स एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? आज अपन ड्राफ्टिंग के बारे में जो क्लास हुई थी उसकी समरी करने की कोशिश करेंगे। तो वकालत में second most important step drafting का रहता। फर्स्ट वाला, जब क्लाइंट आपके सामने आके बैठता तो उन्होंने जो इवेंट्स हुए बोल के बोलता, वो चीज़ सुन के नोट डाउन कर लेना और उसको कंसाइज करना, ये पहला स्टेप हुआ। उसके बाद फिर कौन से कोर्ट में आप दाखिल करेंगे, कौन सा केस दाखिल करेंगे, वो डिसाइड करना। उसके बाद और फॉर एग्ज़ाम्पल अपन यहाँ पे high court की ड्राफ्टिंग, उसमें भी रिट पिटीशन डब्ल्यू पी, गवर्नमेंट के किसी डिपार्टमेंट से कुछ भूल चूक हो गई, कुछ मिस्टेक हो गया, तो उसको रेक्टिफाई करने के लिए आप गवर्नमेंट में केस दाखिल करते हैं कि ये डिपार्टमेंट को ये ऑर्डर करिए जज साहब के, ये एक्टिविटी उनकी वो कंप्लीट करें, या कोई एक्टिविटी उनके परव्यू में नहीं है लेकिन वो लोग कर रहे हैं तो वो एक्टिविटी मत करिए बोल के दाखिल करते हैं आप। तो सबसे पहले ऊपर आया कोर्ट का नाम, for in our example in the high court for the state of Telangana situated at Hyderabad. W P number बोल के ब्लैंक छोड़ देंगे आप, क्योंकि फाइलिंग के बाद मिलेंगे आपका डब्ल्यू पी नंबर ऑफ 2024। उसके बाद क्रोनोलॉजिकल और रनिंग इंडेक्स बोल के आएगा तकरीबन ऐसा। तो उसमें एक दो तीन चार पाँच छः कॉलम रहेंगे और रोज़ डिपेंडिंग ऑन आप कितना मटेरियल पेपर्स अटैच कर रहे हैं। सबसे पहले आएगा सर्विस सर्टिफिकेट। सर्विस सर्टिफिकेट मतलब उसमें सर्विस सर्टिफिकेट बोल के लिख के I have given the petition file to the standing counsel बोल के लिखा हुआ रहेगा, और जो जो स्टैंडिंग काउंसिल को आप देंगे उनके सिग्नेचर, फ़ोन नंबर, स्टैम्प वगैरह रहेंगे। ये कहाँ पर होता बोले तो आप जैसा तेलंगाना के high court में गेट नंबर सिक्स से एंटर होंगे आप, तो एंटर होने के बाद सीधी तरफ से, सीधी तरफ पे पहला बड़ा जो दरवाज़ा है वहाँ पे पूरे स्टैंडिंग काउंसिल्स के ऑफिसेस है। ये standing counsel P P, G P, A G P का क्या मतलब है बोले तो ये गवर्नमेंट के वकील हजरात हैं जो सेम केस को गवर्नमेंट की तरफ से आर्ग्यू करते। तो आपको कोई भी डिपार्टमेंट पे केस डालने से पहले उनके स्टैंडिंग काउंसिल को आपकी पूरी केस फाइल दे देना, दे के बोलना कि हम केस दाखिल कर रहे हैं, तो उनके भी इल्म में रहता। उसके बाद ही केस फाइल होता, नहीं तो केस नहीं फाइल होता। तो सर्विस सर्टिफिकेट, सर्विस सर्टिफिकेट पे Almost ten percent of the page पे लिखा हुआ रहेगा कि I have given set of this petition with material papers to the standing counsel और उनका सिग्नेचर, नाम, फ़ोन नंबर, स्टैम्प। उसके बाद court fees, serial number two, page number two. Court fees मतलब जो कोर्ट फीस आप भर रहे हैं उस हिसाब से, जैसे कि नंबर ऑफ रिट पिटीशन में नंबर ऑफ पिटिशनर के हिसाब से हंड्रेड रुपीज़ रहेगा और नंबर ऑफ रेस्पोंडेंट्स के हिसाब से थर्टी रुपीज़ रहेगा। फॉर एग्जांपल आपके पाँच पिटिशनर्स हैं तो पाँच सौ हो गए, और अगर पाँच रेस्पोंडेंट्स है तो डेढ़ सौ हो गए, सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टी आपको कोर्ट फीस हो गई, जो कि high court के अंदर जो एस बी आई है उसके अंदर आप जाके बैंक चालान भर सकते, ऑनलाइन से भी भर सकते हैं आप, उतने वैल्यू के स्टैम्प्स भी लगा सकते हैं, लेकिन वो बहुत थ्री हंड्रेड सिक्स हंड्रेड ऐसा रहा तो बहुत स्टैम्प्स हो जाते हो, अच्छा नहीं दिखता। तो एस बी आई का चालान ले लेना बेहतर रहता, या ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं आप। उसके बाद थर्ड सीरियल नंबर हो गया रिट पिटीशन। रिट पिटीशन खोलेंगे तो उसमें क्या रहेगा, ये है page number three, page number three writ petition. इसमें memorandum of writ petition brackets special original jurisdiction brackets under article 226 of Constitution of India, High Court for the State of Telangana at Hyderabad, WP number blank of 2024, between serial number one, party का नाम, wife of, son of, daughter of, age, occupation, address, ये सब चीज़ें कितने पिटिशनर्स है उतना उतनी बार आप ये सब लिखेंगे। अगर कोई जीपीए होल्डर है तो उनको भी लास्ट पिटिशनर बनेंगे। अगर जीपीए होल्डर है तो वकालतनामा पे जीपीए होल्डर की सिग्नेचर लेंगे आप। उसके बाद पिटिशनर्स और रेस्पोंडेंट्स के नामों के बाद आएगा the address for service of the above name petitioners is that of their counsel so and so. वकीलों के नामा रहेंगे, एक है, चार है, आठ है आप लोग टीम, उनके नामा फॉलोड बाय कंप्यूटर कोड। किसी एक का तो high court का कंप्यूटर कोड लिखना ज़रूरी रहेगा। उसके बाद address, house number so and so dash, ground floor dash, Ghasi Bazaar, gate number six, high court of Telangana, Hyderabad, TG, pin code sixty six, mobile phone number और ईमेल एड्रेस। उसके बाद आपका मेन प्रेयर रहेगा, मेन प्रेयर, और अगर आपका इंटरिम प्रेयर है तो इंटरिम प्रेयर भी यहाँ पे आएगा। ये मेन रिट पिटीशन का थर्ड सीरियल नंबर थ्री है ये। फॉर एग्जांपल यहाँ मैं पढ़ रहा हूँ, for the reason stated in the accompanying affidavit it is hereby prayed that this honourable court may be pleased to declare the action of respondent number 3 in incorporating the so and so belonging to the petitioner in acquisition of so and so and correcting the entries of respondent under ROR Act file number so and so and pass such order or other orders as the Honorable High Court may deem fit and proper in the circumstance of the case. नीचे डेट लिखी हुई रहेंगी, place Hyderabad, counsel for petitioner, यानी कि जो केस डाल रहे हैं वो वाले एडवोकेट का सिग्नेचर। उसके बाद ये डॉकेट पेज आएगा, दो से तीन बार आपको सेम, सेम डॉकेट पेज आते रहेगा। डॉकेट पेज मतलब जो पेज में मोड़ने के बाद हाफ साइड में कुछ भी नहीं लिखा हुआ रहेगा, हाफ साइड में लिखा हुआ रहेगा। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम, high court for the state of Telangana at Hyderabad, W P number so and so of 24, writ petition filed by A B C D advocates, counsel for petitioner. उसके बाद ये आपका हो गया सीरियल नंबर 3 रिट पिटीशन। उसके बाद सीरियल नंबर 4 एनेक्सर, इसमें स्टार्टिंग फिर आप कोर्ट का नाम लिखेंगे, high court for the state of Telangana at Hyderabad, W P number blank of 2024, between Shrimati so and so petitioner and the state of Telangana. यहाँ पे आप पूरे 8 लोगों के नाम आने लिखेंगे और उनके wife of, son of, daughter of भी नहीं लिखेंगे। खाली फर्स्ट पिटिशनर का नाम, फर्स्ट रेस्पोंडेंट का नाम, state of Telangana. List of events annexure, इसमें देखिए 1 2 3 4 5 कॉलम है, 5 कॉलम है। फर्स्ट कॉलम सीरियल नंबर, फिर डेट, फिर डिस्क्रिप्शन ऑफ इवेंट्स, फिर page number in affidavit, para in affidavit. तो इसमें ये जो डिस्क्रिप्शन ऑफ इवेंट्स है वो फॉर एग्जांपल जो इवेंट्स, जो वाक़यात, जो स्टोरी क्लाइंट आपको सुनाया, वो स्टोरी यहाँ पे पैराग्राफ के फॉर्म में, टैबुलर फॉर्म में लिस्ट ऑफ इवेंट्स रहेंगे। उसके बाद उसके एंडिंग में फिर सिग्नेचर्स वगैरह। उसके एंडिंग में हो गया annexure 2 under article 226 of constitution of India, dated so and so, place Hyderabad, counsel for petitioner. इस पे भी कौन साइन करेगा, जो पिटिशनर का एडवोकेट। उसके बाद एफिडेविट शुरू होएगा आपका। एफिडेविट यानी जो स्टोरी ऑफ इवेंट्स है वो क्लाइंट के मुँह ज़बानी आई हम्बली सबमिट बोल के शुरू करते हुए। उसमें क्या करेंगे आप, पहले memorandum of writ petition, special original jurisdiction, second या थर्ड टाइम आ रहा यही चीज़, under article 226 of constitution of India, high court for the state of Telangana, W P number blank of 24।
बिटवीन एक, दो, तीन, चार पिटिशनरों के नाम, son of, age, occupation, address. उसके बाद हम यहाँ पे एक जीपीए होल्डर था, represented by GPA holder. Respondent के नाम, ये क्या है, एफिडेविट चल रहा है। रेस्पोंडेंट के नाम, state of Telangana represented by principal secretary so and so department secretariat Hyderabad Telangana. अब यहाँ पे अपने रेस्पोंडेंट से district collector so and so, tehsildar so and so, affidavit, ये लोग रेस्पोंडेंट से अफिडेविट। इसमें I am so and so son of so and so, age so and so, occupation agriculture, resident of so and so, now having temporarily come down to Hyderabad, do hereby solemnly and sincerely affirm and state as follows. Point से उसमें I humbly submit that I am the petitioner herein, therefore I am well acquainted with the facts of the case. I am filling this affidavit on the behalf of other petitioners as well. Point number 2, I further submit that since the cause of action for all the petitioners herein is one and the same, we are filing a single writ petition. However, as required under writ rules, separate court fees is paid herewith. Point number 3, I submit that we originally had the land in survey number so and so, measuring so and so, village so and so. फिर second point, in the year 1988 ऐसा हुआ था। While so the respondent 3 unlawfully ऐसा ऐसा करे थे। We humbly submit that we have also filed a revision petition before the so and so. In the circumstances stated above, the petitioner has no efficacious alternative remedy except to seek the redressal before this honorable court, seeking the indulgence of this honorable court to exercise the extraordinary jurisdiction vested in the honorable court by virtue of Article 226 of Constitution of India. The petitioner has not filed any writ suit or other proceedings for the relief or relief sought herein. Therefore, उसके बाद फिर प्रेयर आएगा। This honorable court may be pleased to pass an order directing the so and so. यहाँ से प्रेयर क्या क्लाइंट को होना क्या है उस हिसाब से टाइप करना। उसके बाद and pass such other order or orders which may deem fit and proper to the circumstance of the case. एक लाइन छोड़ के इंटरिम प्रेयर दे सकते हैं। It is also just and necessary that the honourable court may be pleased to direct the respondent number 2 to so and so. उसके बाद डिपोनेंट, डिपोनेंट में कौन साइन करेगा? पिटिशनर साइन करेगा, आपका क्लाइंट साइन करेगा। बिफोर मी एडवोकेट हैदराबाद, यहाँ पे पिटिशनर का एडवोकेट साइन करेगा। उसके बाद आएगा verification statement, I so and so son of so and so aged so and so agriculture resident of Telangana being the petitioner person acquainted with the facts do hereby verify and state that the contents of the above para of the affidavit are true and correct to the best of my knowledge. The above contents are typed under my instructions. मैं बोले जैसा टाइप करे, and same are read over and ex- explained to me in vernacular language. पढ़ के मेरे को सुना है क्या टाइप करे, सही है क्या बोल के। Hence verified at Hyderabad on this date so and so. Deponent, client का सिग्नेचर, एडवोकेट, एडवोकेट का सिग्नेचर। उसके बाद से आपके स्टार्ट होंगे P one, material paper one. For example ये मैप है, फिर उसके बाद जो है रिप्रेजेंटेशंस है, ये किसको किसको रिप्रेजेंटेशन करे। स्टैम्प दिख रहा ना ब्लू कलर का, स्टैम्प का जो है वो एक्नॉलेजमेंट लेने के बाद आप high court में दाखिल कर सकते हैं। उसके बाद ये पी टू है, पी टू के अंदर स्टैम्प, पार्टी का नाम, उसको क्या तकलीफ है वो, ऐसा। तो ये पूरे मटेरियल पेपर्स आ जाते हैं। मटेरियल पेपर्स बस इतना ही है ड्राफ्टिंग का। क्यों डरते नए वकील हजरात और लॉ स्टूडेंट्स, मेरे को समझ में नहीं आता। आप लोग एक बार ड्राफ्टिंग अच्छे से सीख लिए तो उस कंप्यूटर में वो राइट को कैसा लेना, लेफ्ट को कैसा लेना, स्पेस कैसा लेना, बोल्ड कैसा लेना, ये चीज़ तो जनरल कंप्यूटर के चीज़ें हैं। आपको ड्राफ्टिंग में ये सिखाना बोले तो टू मच टाइम कंज्यूमिंग हो जाता। तो कंप्यूटर के चीज़ें आप लोग सीख के आना, ये ड्राफ्टिंग के चीज़ें कोई भी वकील हजरात सिखा देते। दूर दराज नहीं जाना, आपके घर के करीब कौन है उनके पास से आप सीख सकते हैं। ओके, थोड़ा क्लैरिटी हुई ड्राफ्टिंग के बारे में। All the best.